दोस्तों, क्या आप एनोनिमस डोनेशन के बारे में जानते हैं? काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हैं, कंफ्यूजन है बहुत ज़्यादा। आज मैं इस वीडियो के थ्रू आपको क्लियर करूंगा कि एनोनिमस डोनेशन होता क्या है और आपको क्या अपनी NGO में ये लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, एनोनिमस डोनेशन वो डोनेशन होता है दोस्तों, अगर आपके पास ट्वेल्व ए है भी ना तो भी उस पर टैक्स लग सकता है। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे बिल्कुल ध्यान से देखना और लास्ट तक देखना। दोस्तों, एनोनिमस डोनेशन होता है कि जब आपको डोनेशन मिल रहा है और उसके जो देने वाला है, आपकी जिम्मेदारी है कि उसके केवाईसी अपने पास रखे, अपने साथ रखे। केवाईसी मतलब उसका नाम क्या है देने वाले का, उसका आधार कार्ड नंबर क्या है, पैन कार्ड क्या है, उसकी डिटेल केवाईसी आपके पास होनी चाहिए कि आपने डोनेशन किससे रिसीव किया है। चाहे आप कैश में डोनेशन रिसीव करें, चाहे आप चेक से डोनेशन रिसीव करें। अगर किसी संस्था के पास उसकी डिटेल नहीं है तो उस डोनेशन को माना जाता है एनोनिमस डोनेशन, यानी कि उसका देने वाले का नाम और एड्रेस आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। दोस्तों, गवर्नमेंट ने इस तरह के डोनेशन पे स्पेशल प्रोविजन बनाया हुआ है कि अगर कोई संस्था इस तरह का डोनेशन रिसीव करती है कि उसे नहीं पता कि ये कहाँ से आया है, तो उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा, चाहे आपके पास ट्वेल्व ए का रजिस्ट्रेशन भी हो। कितना इंपॉर्टेंट प्रोविजन है दोस्तों। लेकिन दोस्तों, इसमें एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, अगर किसी संस्था के पास एक कॉमन डोनेशन है और आप उसके आइडेंटिफिकेशन नहीं जानते कि ये किसने दिया है, तो गवर्नमेंट ने कुछ अमाउंट आपको एग्जेम्प्ट किया हुआ है। दोस्तों, क्या है वो एग्जेम्पशन? आपका एक लाख रुपए तक या फाइव परसेंट आपने जो रिसीव करा है वो आपको जो भी ज़्यादा हो उसमें आपको एग्जेम्पशन मिल जाती है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपने ऐसा एनोनिमस डोनेशन रिसीव किया हुआ है और आपको नहीं पता है कि ये किसने दिया है, तो उसमें से एक लाख तक की एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगी मैक्सिमम, और बैलेंस पे आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड टैक्स लग जाएगा, चाहे आपके पास ट्वेल्व ए हो भी तो भी आप पे टैक्स लग सकता है। तो दोस्तों, ये था एनोनिमस डोनेशन। लोगों को लगता है कि यार मेरे पास तो ट्वेल्व ए है और मेरा सारा जो डोनेशन है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप डोनेशन लें, देने वाले का नाम, एड्रेस, पैन नंबर आपके पास उसका प्रूफ होना चाहिए। और दूसरी बात दोस्तों, इससे आगे हो सकता है कि आपकी NGO दो कैटेगरी की, जैसे मैं आपको बताता हूँ, दो कैटेगरी की हो सकती है। या तो आप चैरिटेबल वर्क करते हो, चाहे आप रिलीजियस वर्क करते हो। दोनों में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको पहली वीडियो में बता चुका हूँ। रिलीजियस का मतलब जब आप एक किसी कम्युनिटी के लिए काम करते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, मंदिर बना रहे हैं, मस्जिद बना रहे हैं, गुरुद्वारा बना रहे हैं, रिलीजियस एक्टिविटी पे काम कर रहे हैं। चैरिटेबल का मतलब है जब आप कोई बेसनेस ना होके आप एक जनरल पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं, आप कैंसर का हॉस्पिटल बना रहे हैं, जो व्यक्ति आए अपना ट्रीटमेंट कराए, स्कूल खोल रहे हैं, कोई भी व्यक्ति आए अपना एडमिशन कराए, चैरिटेबल एक्टिविटी जिसमें पब्लिक इन्वॉल्व है, कोई बिजनेस नहीं है, कोई धर्म को बढ़ावा देने के लिए कोई वर्किंग नहीं हो रही, वो है चैरिटेबल एक्टिविटी। तो दोस्तों आपकी NGO या तो चैरिटेबल हो सकती है या रिलीजियस हो सकती है। तो ये जो एनोनिमस डोनेशन का जो प्रोविजन है ये किसके लिए? चैरिटेबल के लिए। जो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है अगर उन्हें कोई एनोनिमस डोनेशन मिलता है तो आपको उस पर टैक्स देना पड़ेगा और मैक्सिमम एक लाख तक की एग्जम्पशन आपको दी हुई है, एक लाख या five percent of the total donation वो आपको एग्जम्पशन दी हुई है। लेकिन क्या ये प्रोविजन रिलीजियस को भी अप्लीकेबल होता है? दोस्तों रिलीजियस को अप्लीकेबल होना तो बड़ा टिपिकल हो जाएगा। कैसे मैं कह रहा हूँ, सपोज करो आपका एक मंदिर है, अब मंदिर में आके आप डोनेशन दे रहे हैं, आप बॉक्स रखा हुआ है और जो भी भक्त सुबह को आते हैं वो उसमें डोनेशन बॉक्स में डालते जा रहे हैं, तो उसकी डिटेल कैसे पता लगेगी? ये तो बिल्कुल प्रैक्टिकल बड़ी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो गवर्नमेंट ने रिलीजियस जो आपकी NGO है उसे इस प्रोविजन से एग्जेम्प्ट करा हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ, जो चैरिटेबल है वो जो भी डोनेशन रिसीव करेंगे उसका किसने दिया, उसका नाम, एड्रेस, केवाईसी आपको पता रहने चाहिए। और जो रिलीजियस हैं अगर वो इस तरह का डोनेशन रिसीव करती हैं, बॉक्स कलेक्शन करती हैं और उनका नहीं पता कि किसने दिया है, तो वो अलाउड है। तो दोस्तों ये था प्रोविजन एनोनिमस डोनेशन का, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लोग गलती कर रहे हैं कि डोनेशन जो मेरे पास केस आए उसमें डोनेशन लिखा हुआ है, बट डोनेशन लिया जी हमने तो इतना डोनेशन रिसीव करा है, इट्स वेरी टिपिकल. अब नाउ क्या करेंगे, तो इस चीज़ को सोल्यूशन करने के लिए मुझे उम्मीद थी कि मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन शेयर करूं जिससे आप डोनेशन लेते हुए पूरे केवाईसी डोनेशन देने वाले का नाम, पता और पैन नंबर अपने पास रखें। दोस्तों इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि आने वाली वीडियो यूनिक होने वाली है, नए नए टॉपिक पे होने वाली है। थैंक यू दोस्तों।